हेलो एवरीवन, देखना शुरू कर चुके हैं आप अपना चैनल Science classes. बीमारी की सीरीज़ में आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं सामान्य सर्दी या जुकाम के बारे में। इसको seaonalflu के नाम से भी जाना जाता है। फ्लू नाम सुन के घबराना नहीं है, ये सीजनल सामान्य सर्दी या Influenza वायरस की वजह से काज होती है। चूँकि वायरस की वजह से काज होती है, इसी वजह से इसको हम फ्लू प्रोनाउंस करते हैं। फ्लू और भी कई टाइप के देखने को मिलते हैं, जैसे स्वाइन फ्लू या फिर बर्ड फ्लू, वो अलग डिजीजेज होती हैं क्योंकि वो डिफरेंट वायरसेस के थ्रू काज की जाती हैं। लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं सिर्फ सर्दी और जुकाम के बारे में। तो जो सर्दी जुकाम की वजह से आपके स्नीजिंग यानी कि छींकना और खांसना, ये केसेस देखने को मिलते हैं। ये कम्युनिकेबल बीमारी होती है, मतलब अगर आप खांसते हैं तो खांसने की वजह से कुछ ड्रॉपलेट्स बाहर निकलती हैं, या छींकते हैं तो भी ये ड्रॉपलेट्स बाहर निकलती हैं, जिसकी वजह से ये किसी दूसरे पर्सन के पास जब पहुंच जाती हैं तो उसमें भी यही वायरस ये प्रेजेंट होते हैं, मिक्सो वायरस। इसका जो ग्रुप होता है वायरस का, इसको मिक्सो वायरस बोलते हैं, और जो ग्रुप में प्रेजेंट होते हैं वो होते हैं influenza virus A, B, C and D. ये टोटल चार टाइप के वायरस होते हैं। इनको फर्दर Influenza ए को एच थ्री एन टू के नाम से जाना जाता है। Polymerization chain reaction P C R के थ्रू टेस्ट करके इनको आइडेंटिफाई भी किया जा सकता है। इसके अलावा राइनो वायरस भी कॉमन सर्दी बुखार के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। seaonalflu इसलिए बोलते हैं क्योंकि एक पर्टिकुलर सीजन में होता है। ये जो फ्लू होता है इसमें घबराने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं होती है। कॉमन पैटर्न देखने को मिलता है, तीन से सात दिन का ड्यूरेशन होता है। अप्रैल से सितंबर महीने के बीच में ये ज़्यादा लोगों में फैलता हुआ नज़र आता है। अगर बात करें संख्या की तो लगभग दस लाख प्लस लोग हर साल इस बीमारी से ग्रसित होते हैं। अगर ये जो वायरस आपका है Influenza, इसके जो टाइप की पैटर्न की बात करें, चूँकि वायरस जो होता है ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, इस वजह से बहुत तेज़ी के साथ ये एक्सपैंड करता है। अगर बात करें तो ये लिपिड का एक इन्वेलप होता है बाहर की लेयर में फैट का, इसके जो अंदर की स्ट्रक्चर देखने को मिलती है या कैस्पिड इसका घेरा होता है, लेकिन बाहर की तरफ से ये डरावने स्ट्रक्चर नज़र आ रहे हैं जिसमें रेड कलर जिसका नाम होता है हीमोग्लूटिनिन प्रोटीन होती है। इसके अलावा सियालिडेज एंजाइम ये ब्लू कलर का होता है, इसकी वजह से जब यह किसी दूसरी सेल के कॉन्टैक्ट में आते हैं तो ये उनको कट कर देते हैं और खुद वहाँ पे ओवरकम कर लेते हैं। जो अंदर स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है मल्टीप्लिकेशन के लिए ये होती है nucleoprotein RNA main composition इनका सेंटर पे देखने को मिलता है। यह एनाटॉमी होती है, कुछ बाहर से देखने पे इनका वायरस इस तरह से नज़र आता है। अगर बात करें इनके टाइप्स ऑफ सिम्टम्स की कि अगर ये बीमारी हो जाती है तो इसके सिम्टम्स कैसे देखने को मिलते हैं, तो हाई फीवर हो जाता है, मसल में पेन देखने को मिलता है, इसके अलावा बहुत सारी ठंडी लगती है, चिलिंग, रनी नोज या स्टफी नोज देखने को मिलती है, नाक बहने लगती है या जाम हो जाती है, खांसी आती है, थकावट हमेशा बनी रहती है, हाँ डायरिया, उल्टी और दस्त दोनों केसेस यहाँ पे हो सकते हैं। इसके अलावा नेज़ल कैविटी में कंजेशन, गले में खराश और सर दर्द के साथ साथ कुछ जो कंजेशन देखने को मिलता है ट्रैकिया में, और इसके अलावा किसी किसी केसेस में टेस्ट और स्मेल लॉस भी यहाँ पे देखने को मिलता है। सिम्टम्स के बाद अगर बात करें काजेस की, तो ये होता क्यों है? ये मेनली होता है हमारी बॉडी में जब इम्यूनिटी लो हो जाती है। लो इम्यूनिटी अगर बात करें ईयर वाइज तो बच्चों में ज़्यादा देखने को मिलती है। जीरो से पाँच के एज के जो बच्चे होते हैं उनका इम्यून सिस्टम बहुत वीक होता है, इस वजह से उनमें ये केसेस ज़्यादा देखने को मिलते हैं। या फिर जो बुजुर्ग होते हैं सिक्सटी फाइव ईयर के एबव वाले, यानी कि पैंसठ साल के ऊपर वाले जितने भी लोग होते हैं उनमें ये देखने को ज़्यादा मिलता है। इम्यूनिटी को हम प्रतिरक्षा प्रणाली बोलते हैं। इम्यूनिटी एक ऐसी प्रणाली है जिसमें हमारी बॉडी के जो सेल्स होती हैं वो खुद बाहर के जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारी बॉडी में आते हैं उनसे फाइट करती हैं, यानी कि लड़ती हैं। एक तरह से ये हमारी बॉडी की आर्मी होती हैं। इसमें जो डब्ल्यू बी सीज होती हैं, यानी कि हमारी वाइट ब्लड सेल्स या कार्पा सेल्स इसको प्रोनाउंस करते हैं, इसको हम ल्यूकोसाइट सेल्स के नाम से जानते हैं। ये मेन रिस्पॉन्सिबल होती हैं हमारी आर्मी की तरह। जिन लोगों को स्मोकिंग की और ड्रिंकिंग, यानी कि अल्कोहल के ड्रिंकिंग की बात कर रहे हैं, हम वाटर ड्रिंकिंग की बात नहीं कर रहे हैं, या अगर कैंसर और एड्स जैसी किसी को समस्या है तो ये बीमारी उनके लिए कुछ ज़्यादा तेज़ी से स्प्रेड करती है और होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसके अलावा अगर किसी पर्सन में कुछ प्रीवियस हिस्ट्रीज़ हैं like disease, sugar, heart diseases या डाइजेस्टिव इश्यूज होते हैं, इसके अलावा प्रेग्नेंट वुमेंस में इस बीमारी के होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर इस तरह की जो बीमारी है किसी पर्सन को हो गई है तो उसके लिए कुछ सजेशन दिए जाते हैं कि अल्कोहल और स्मोकिंग जितना जल्दी छोड़ दे उतना बेहतर है। इसके अलावा जितना ज़्यादा रेस्ट हो सकता है रेस्ट करे और अवॉइड करे पब्लिकली अपीयरेंस की, यानी कि खुद बाहर लोगों में भीड़ भाड़ एरिया में जाने से बचे, मुंह को कवर करे during the coughing and sneezing. अगर खांसी और छींक आ रही है तो मुंह को ज़रूर ढकें। इसके अलावा अपना ही चेहरा छूने से बचें जब तक प्रॉपरली हाथ धुल न लें या हैंड सैनिटाइजर न यूज़ कर लें। होता क्या है कि जो ड्रॉपलेट्स होती हैं अगर ये हाथों में लग जाती हैं और दोबारा से हम टच करते हैं अपना मुंह या चेहरा, तो नाक से या आँखों के माध्यम से या मुंह के माध्यम से ये जो वायरस होते हैं ये हमारी बॉडी में एंटर कर जाते हैं और हमें भी जुकाम से पीड़ित कर देते हैं। अगर साफ़ सफाई रख सकते हैं अपने आसपास जो एरिया है, कपड़े हैं, इसके अलावा हेल्दी फूड्स यहाँ पे प्रेफरेंस किया जा सकता है अगर आप इस समस्या से ग्रसित हैं तो। और फ्लू वैक्सीन अभी मार्केट में अवेलेबल हैं, पर ईयर ये ईयर वाइज वैक्सीन्स होती हैं, आप इनको भी अप्लाई करा सकते हैं इस बीमारी से बचने के लिए। फिर अगर हम बात करें ज़्यादा सीरियस कंडीशंस जब देखने को मिलती हैं, नॉर्मल कंडीशंस में जब बात करते हैं तो थ्री टू सेवन डेज़ के बीच में ये सही हो जाते हैं। तो अगर ये सही हो जा रहे हैं तो अच्छी बात है, क्योंकि ये नॉर्मली सही हो जाते हैं अगर यही समस्या है।
फर्दर अगर किसी तरह की और समस्या है या एक्सटेंड करता है या ज़्यादा दिन तक बना रहता है और आपको प्रॉब्लम्स होने लगती हैं कुछ फर्दर, तो आप ज़रूर डॉक्टर से संपर्क कर लें। अगर यहाँ पे आप जुकाम में कोई दवाइयाँ, देसी उपचार कर रहे हैं, देसी रेमेडीज़ की बात करें तो जैसे काढ़ा और अदरक, इस तरह की चीज़ें अगर आप ले रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये आपको रिकवर करने में, क्विक रिकवरी में पार्टिसिपेट करेगा। लेकिन अगर आप किसी तरह की मेडिसिन्स लेना चाह रहे हैं, पेन किलर या कुछ फर्दर, तो डॉक्टर के सलाह के बिना कोई दवाई ना लें। और अगर ये सिम्टम्स ज़्यादा रहते हैं तो डॉक्टर से ज़रूर परामर्श ले लें और प्रॉपर टेस्ट परफॉर्म करा लें, क्योंकि ये जो फ्लू होते हैं ये कुछ कॉमन डिजीज़ होती हैं, क्रिटिकल सीवियर डिजीज़ेज होती हैं, उनके सिम्टम्स के स्टार्टिंग भी देखने को मिलती है। जैसे कुछ कॉमन डिजीज़ेज हैं लाइक निमोनिया। निमोनिया का ये सिम्टम्स आपको नज़र आ रहा होगा, ये पूरा का पूरा लंग्स जो होता है ये आपका लंग एरिया इन्फेक्टेड हो जाता है। इसके अलावा बात करें ब्रोंकाइटिस, आपकी ये वाली जो ट्रैकिया होती है, ये जिससे सांस बाहर अंदर जाती है, ये ट्रैकिया में इन्फेक्शन देखने को मिलता है। इसके अलावा अस्थमा के अटैक देखने को मिलते हैं जिससे सांस लेने में ब्लॉकेज देखने को मिलता है। इसके अलावा हार्ट प्रॉब्लम या इन्फेक्शस इन ईयर देखने को मिलता है और रिस्पायरेशनल की फर्दर कई सारी समस्याएँ यहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो अगर यहाँ पे आपको इस तरह की कोई समस्या है तो आपको प्रिकॉशंस अच्छे से समझ में आ गए होंगे। सर्दी और जुकाम से संबंधित ये कॉमन पैटर्न है, कुछ आप प्रिवेंशन के मेथड्स अपना सकते हैं ताकि आप इनसे बच सकें। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ या अपने रिश्तेदारों के साथ या जानने वाले लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी सामान्य जो जानकारियाँ हैं इससे संबंधित उपलब्ध कर सकें। अगर किसी अन्य बीमारी के बारे में आप जानकारी लेना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में या फिर नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक दिया गया है, आप डायरेक्टली हमसे जुड़ सकते हैं और वहाँ पे डिजीज़ संबंधित इंफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में नाम मेंशन कर सकते हैं, उस डिजीज़ से संबंधित फुल वीडियो इसी ग्राफिक्स पैटर्न पे आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।